खबर ग्वालियर से है, जहां पुलिस अधीक्षक अमित सांगी के निर्देशानुसार ग्वालियर जिले में अवैध मादक पदार्थों की खरीद फरोख्त करने वालों के विरुद्ध लगातार प्रभावी कार्यवाही की जा रही है। रात्रि में पुलिस अधीक्षक ग्वालियर के जरिए मुखबिर से सूचना प्राप्त हुई कि दो गांजा तस्कर डबरा रेलवे स्टेशन पर ट्रेन से उतरकर बैग में अवैध मादक पदार्थ गांजा लिए स्टेशन रोड सराफा के पीछे खड़े हैं। सूचना पर पुलिस अधीक्षक ग्वालियर ने अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक शहर राजेश दंडोतिया एवं अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक ग्वालियर ग्रामीण जयराज कुबेर को थाना डबरा का क्राइम ब्रांच की टीम बनाकर अवैध मादक पदार्थ की तस्करी करने वाले बदमाशों को पकड़ने हेतु मुखबिर के स्थान पर भेजने हेतु निर्देशित किया गया था। टीम द्वारा डबरा स्टेशन पर आरपीएफ से समन्वय स्थापित कर आरपीएफ पुलिस बल के साथ संयुक्त टीम बनाकर मुखबिर के बताए स्थान डबरा रेलवे स्टेशन सराफा के पीछे जाकर देखा तो वहां दो संदिग्ध व्यक्ति खड़े दिखाई दिए। पुलिस टीम द्वारा उक्त संदिग्धों को घेराबंदी कर दबोच लिया गया। पूछताछ करने पर उन्होंने अपने आप को दिल्ली व आगरा का रहने वाला बताया है। उक्त पकड़े गए दोनों संदिग्ध व्यक्तियों की तलाशी लेने पर उनकी पैंट की जेब से तीन मोबाइल व बाईस सौ नगद व उनके पास मिले बैगों को खोलकर देखा तो उसमें गांजा भरा मिला, जिसका अनुमानित वजन 22 किलो और कीमत लगभग दो लाख बीस हजार बताई जा रही है। थाना डबरा में पकड़े गए दोनों आरोपियों के खिलाफ धारा आठ बटे बीस एनडीपीएस का प्रकरण पंजीबद्ध कर विवेचना में लिया गया है। पकड़े गए दोनों आरोपी उड़ीसा से ग्वालियर गांजा लाए थे व उसे स्टेशन पर मौजूद आरपीएफ पुलिस के द्वारा पकड़े जाने के डर से वह स्टेशन रोड सराफा के पीछे आ गए थे और खरीदार की तलाश कर रहे थे, तभी पुलिस द्वारा उन्हें मैं गांजे के साथ पकड़ लिया गया। उक्त कार्यवाही में थाना प्रभारी डबरा सिटी निरीक्षक विनायक शुक्ला, दीपक सिंह भदौरिया, राजकुमार सिंह तोमर, शकील खान, भानचंद्र अनुरागी की सराहनीय भूमिका रही।